दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं बैंक के द्वारा लॉन्च की जा रही नई सर्विस के बारे में। दोस्तों, बैंक बहुत जल्द एईपीएस रजिस्ट्रेशन और डी रजिस्ट्रेशन करने की सर्विस आपके लिए लाने वाला है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसमें दिया हुआ है। आप अब कस्टमर की एईपीएस सर्विस अपने कियोस्क सेंटर से ही रजिस्टर और उसको मॉडिफाई और डी रजिस्ट्रेशन कर सकोगे। इसमें आप ऑनर्स और ऑफर्स दोनों तरह के ट्रांजैक्शन को मॉडिफाई कर सकोगे, उनकी लिमिट सेट कर सकोगे और उसकी इंक्वायरी कर सकते हो कि उसकी लिमिट कितनी है। इस सर्विस का यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से सर्विस का चुनाव करना होगा और आपको कस्टमर के आधार कार्ड या सीआईएफ नंबर को यहाँ डालना होगा। उसके बाद कस्टमर की फिंगर लगवानी है। अगर उसका आधार लिंक है तो ये स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। फिर उसकी लिमिट सेट करके सबमिट करना है और फिर कस्टमर की फिंगर कैप्चरिंग करानी है। आपके सामने एईपीएस रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। इसी तरह आप बाकी की सर्विस का भी यूज़ कर सकते हो। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं इसके लाइव होने के बाद इसकी पूरी डिटेल्स के साथ। तब तक अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें।